आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा क्वेश्चन है describe an experiment to find the focal length of a concave mirror and to find the nature of image when the object is at finite distance. तो अगर मैं सबसे पहले एक्सपेरिमेंट के बारे में बात करूँ कि मैं कौन सा एक्सपेरिमेंट यूज़ कर सकता हूँ, अ, focal length निकालने के लिए, तो उसको हम एक्सपेरिमेंट 1 दे देते हैं। हम इसी एक्सपेरिमेंट को एक्सटेंड करेंगे इस काम के लिए भी। अभी देखो होगा क्या, मेरे पास एक concave mirror है और आपको उसका focal length निकालना है, ठीक है। तो concave mirror का focal length कैसे निकाला जा सकता है, आप क्या कर सकते हो, आप, अ, इसका ये हो गया इसका प्रिंसिपल एक्सिस, आप किसी तरह बहुत दूर से आने वाली रेस को इसके ऊपर इंसिडेंट करवा दो। अगर रेस बहुत दूर से आ रही होंगी तो वो पैरेलल हो जाएंगी प्रिंसिपल एक्सिस के, और जब ये रेस बिल्कुल हो जाएंगी पैरेलल प्रिंसिपल एक्सिस के, तो ये आफ्टर रिफ्लेक्शन किधर मीट करती हैं, ये मीट करती हैं इसके फोकस के ऊपर, ठीक है। तो अगर आप कोई बहुत दूर रखी हुई ऑब्जेक्ट की इमेज बनाने की कोशिश करोगे तो वो पक्का मीट करेंगे उसके फोकस के ऊपर ही। तो अब आपको क्या करना है, एक पीस ऑफ पेपर ले सकते हो जिसको आप बेसिकली स्क्रीन की तरह यूज़ करोगे, ठीक है। इस स्क्रीन को इसके आगे पीछे मूव करवा के देखो, जिस पॉइंट पे आपको सबसे ब्राइट स्पॉट मिलेगा या सबसे क्लियर इमेज देखने को मिलेगी, आप बोल सकते हो ये जो है पक्का आपका फोकस होगा। और अब आपको कुछ नहीं करना, उस स्क्रीन का और इस मिरर के बीच का जो डिस्टेंस है वो मेज़र कर लेना है, क्योंकि अब आपको पता है यही जो डिस्टेंस है यही उस मिरर का focal length होने वाला है, ठीक है। ये था हम लोगों का पहला एक्सपेरिमेंट जिससे हम लोगों ने focal length पता किया। अब अगर हमें इसका नेचर ऑफ इमेज पता करना है ऑब्जेक्ट का फाइनाइट डिस्टेंस पे, तो हम हमेशा जानते हैं ऑब्जेक्ट हमेशा या तो अगर रियल बनेगा तो वो फोकस से लेके बियॉन्ड, बियॉन्ड, अ, टू एफ या बियॉन्ड सी यहाँ कहीं बनेगा, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, इसी में बार-बार अपने ऑब्जेक्ट को अलग-अलग पोजीशन पे लेके आओ, उससे जो इमेज फॉर्मेशन होगा उसको पता करने के लिए, जैसे अभी हमने पहले स्क्रीन मूव करी थी तो स्क्रीन को आगे पीछे मूव करो, और अगर आपको स्क्रीन के ऊपर कहीं भी इमेज फॉर्मेशन होती दिख रही है तो आप जान सकते हो कि भाई रियल इन्वर्टेड इमेज बनी होगी पक्का, क्योंकि अगर रियल इमेज नहीं होती तो आप उसको कभी भी पेपर के ऊपर या स्क्रीन के ऊपर ऑब्टेन कर ही नहीं पाते। लेकिन एक कंडीशन ऐसी भी आएगी जब आपको ये चीज़ देखने को नहीं मिलेगी। कौन सी कंडीशन होगी वो? एक्चुअली दो कंडीशंस होंगी। पहली कंडीशन होती है जब आपका ऑब्जेक्ट फोकस पे रखा होता है, क्योंकि इस केस में इवन तो रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनती है बट आपको रियल और इन्वर्टेड इमेज दिखेगी नहीं, क्योंकि ये बनती बहुत दूर है, इनफाइनाइट पोजीशन पे बनती है, ठीक है। उस केस को हम एक्सक्लूड कर देंगे क्योंकि वो, अ, हम लोग, अ, उसको इसमें यूज़ नहीं कर सकते। और फाइनली अगर मैं इसको इससे पास लेके आ जाता हूँ, बिटवीन पोल और फोकस के बीच में रख देता हूँ मैं ऑब्जेक्ट को, तो अब इसकी जो इमेज है वो आप कभी भी ट्राई कर लो, आपके, अ, आपके स्क्रीन के ऊपर नहीं बनेगी, लेकिन आपको फिर भी दिख रही होगी वो इमेज जब आप इस अपने mirror की तरफ ध्यान से देखोगे तो। अब वो इसीलिए क्योंकि वो इमेज बन रही थी वर्चुअल, और वर्चुअल इमेजेस जो हैं वो हमेशा इरेक्ट बनती हैं, और ये इमेजेस कभी भी आपके इस स्क्रीन के ऊपर कैप्चर नहीं हो सकती क्योंकि लाइट रेस कभी एक्चुअली रिफ्लेक्ट करके मीट ही मीट करती ही नहीं है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग ऑब्जेक्ट एट फाइनाइट डिस्टेंस में क्या नेचर है इमेज का उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ आ गया होगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।